दोस्तों, आज जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है william empson की एक बहुत ही बेहतरीन बुक जो कि जिसका नाम है milton's god. तो दोस्तों, आज हम इस बुक के समरी को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम william empson के बारे में कुछ जानते हैं। दोस्तों, william empson का जन्म 27 सितंबर 1906 में हुआ और इनकी मृत्यु जो है वो 15 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी में हो गई। इनकी जो नेशनैलिटी थी वो ब्रिटिशर्स, ब्रिटिश थी, यानी कि ब्रिटिशर्स थे। और जो इनका नोटेबल वर्क है, यानी कि जो इनका सबसे फेमस वर्क है वो है seven types of ambiguity. तो जो अगला जो हमारा वीडियो होने वाला है तो उस पर मैं सेवन टाइप ऑफ एम्बिग्विटी के बारे में बात करूंगा। और जो इनका स्टाइल है, मतलब जो जॉनरा है, जिस जॉनरा में वो लिखते हैं और लिखा करते थे, I am sorry, वो था न्यू क्रिटिसिज्म। तो दोस्तों, ये इनकी कुछ शॉर्ट इंट्रोडक्शन है william empson की। तो चलिए जो बुक का समरी है हम उसको डिस्कस करते हैं। दोस्तों, ये जो वर्क है milton's god, वो उन्होंने दरअसल जब william empson जो paradise lost जिसको लिखा है जॉन मिल्टन ने, तो जब वो बुक पढ़ रहे थे तो बुक पढ़ने के बाद उनको कुछ आइडिया आया और जो आइडिया आया वो उन्होंने इस बुक में लिखा। ठीक है, तो बेसिकली इस बुक में वो ये बताते हैं कि अगर सैटन जो है, जो कि विलन था उस वर्क में, उस इपिक में, तो अगर सैटन जो है वो भगवान को फॉलो करता, यानी कि गॉड को फॉलो करता, तो जो उसकी डिजायर है, जो उसकी विशेष है, जो उसकी आइडियोलॉजी है, वो ख़त्म हो जाती। ठीक है, तो बेसिकली william empson ने क्या किया है कि क्रिश्चियनिटी के ऊपर अटैक किया है। ठीक, किसको लेकर? सैटन को लेकर। और ये बताया कि अगर सैटन जो है वो जो भगवान बोल, जो गॉड उसको बोले थे और वो बात वो मान लेता, तो वो जो उसकी आइडियोलॉजी है या फिर बोल सकते हो विशेष है और डिजायर है, वो उससे मतलब उसको कंपैरिजन करना पड़ता। ठीक है, अब किस सेंस में कंपैरिजन करना पड़ता, इसके लिए हमको क्या हो करना होगा कि जो वर्क है जॉन मिल्टन की, that is paradise lost, हमें उसकी समरी को जानना पड़ेगा। तो शॉर्ट में हम बिल्कुल समरी देखते हैं। तो दोस्तों, जो मिल्टन है, जॉन मिल्टन, उन्होंने वर्क लिखी थी paradise lost, जो कि कॉमनवेल्थ पीरियड में लिखा गया था। तो इसमें क्या होता है कि जो सैटन था, सबसे पहले वो गॉड का ही एक बनाया हुआ एंजल था। ठीक है, गॉड उसको प्यार भी करते थे। लेकिन कुछ वक्त बाद क्या हुआ कि भगवान ने यानी कि गॉड ने एक और आदमी को बनाया वहाँ पे जिसका नाम था सन, ठीक है। उन्होंने सन को भी बनाया, उनका नाम ही है सन, जिसको हम लोग बेसिकली जीसस क्राइस्ट बोलते हैं। तो सन को उन्होंने बनाया। और अब हुआ क्या कि जब उन्होंने सन को बनाया तो अब वो उसको ज़्यादा प्यार करने लगे, सन को ज़्यादा प्यार करने लगे। और इस बात से जो सैटन था वो बहुत ज़्यादा दुखी रहने लगा कि यार ये क्या बात है, आपने मुझे भी बनाया, आपने, अ, मैन को भी बनाया, यानी सॉरी सन को भी बनाया, तो आप ऐसा क्या है कि आप उसको ज़्यादा प्यार कर रहे हो और हमको कम कर रहे हो। और ये बात जो है सैटन को बहुत बुरी लगी और ये बात उसके दिल पे आके लग गई। तो उसने बोला कि नहीं, ये तो गलत है, ये तो आप बिल्कुल गलत कर रहे हो, बहुत ज़्यादा गलत कर रहे हो कि मैं भी तो आप ही का बनाया हुआ एंजल हूँ ना, और जबकि मैं यानी कि सैटन वो, अ, सन से पहले आया था, तो जाहिर सी बात है कि मुझे ज़्यादा प्यार मिलना चाहिए, लेकिन आप सन को ज़्यादा प्यार कर रहे हो। और ये जो बात है वो धीरे-धीरे सैटन के दिमाग में आने लगी कि अब जो गॉड हैं वो उसको प्यार नहीं करते। तो उसने बोला कि अब मैं भगवान से यानी कि गॉड से लड़ूंगा, अपने हक के लिए लड़ूंगा। और उसका जो एक, अ, मित्र था और जो बाद में जाकर उसका सेनापति बन गया, जिसका नाम था बेल्जीबब, तो उसने बेल्जीबब से ये सारे बातें बताई कि अब भगवान जो है वो हमें, अ, रिस्पेक्ट नहीं करते और केयर नहीं करते, हमें प्यार नहीं करते हैं, तो हमें भगवान से बगावत करनी होगी और हमें भगवान से लड़ना होगा अपने हक के लिए। और उसके बाद क्या हुआ कि उसने बहुत सारे लोगों को जुटाया, जिसमें एक का नाम है बिलाल, उसकी जो बेटी थी सिन, और जो कि उसकी वाइफ भी थी। तो उसने बहुत सारे लोगों को जुटाया और भगवान से जो है वो चालू कर दिया, फाइट स्टार्ट हो गया। तो जो वॉर हुआ उसके बाद जब, अ, तीसरे दिन, I think कि तीसरे दिन जब भगवान ने, अ, जो सन था यानी कि जीसस क्राइस्ट जो थे उसको उनको उन्होंने भेजा कि जाओ और युद्ध को समाप्त करके आओ। तो वो गए और सन जो थे वो गए और सारा युद्ध को समाप्त कर दिए और जो सैटन था उसको नर्क में भेज दिया गया, उसको नर्क में डाल दिया गया। अब हुआ क्या कि जो अब जब ये जो वॉर था वो ख़त्म हो गई तो एक बार गॉड उस हेल में गए और जाकर सैटन से बोले कि क्या ज़रूरी था ये वॉर करने की, क्या ज़रूरी था रिबेलियन बनने का, ठीक तो थे वहाँ पे, चलो वापस चलो वहाँ पे। मतलब कि गॉड फिर से आए उसको कि चलो वापस चलो तुम। लेकिन यहाँ पर दोस्तों एक बहुत ही बेहतरीन लाइन, बहुत बहुत ज़्यादा फैसिनेटिंग लाइन जो है वो सैटन बोलता है कि I don't want to be serve in your heaven, I want to be the king of my hell.
मतलब कि उसने ये बोला कि नहीं, मुझे आपके स्वर्ग में गुलामी करने का कोई शौक नहीं है, मैं इसी नर्क का राजा बन के रहना चाहता हूँ, मैं आपके साथ नहीं जाऊँगा और ये जो जंग है वो हमेशा आपसे जारी रहेगी। आप ये मत समझिए कि मैं हार गया तो मैं फिर से वापस नहीं आऊँगा, मैं आऊँगा, मैं फिर से वापस आऊँगा, मैं लड़ूँगा आपसे फिर, ये कभी जंग ख़त्म होने वाली नहीं है। तो ये चीज़ कहकर और वो बोलता है भगवान से कि नहीं, मैं आपके पास नहीं आऊँगा, ठीक है। तो यही बात william empson जो है इस वर्क में उन्होंने बताया है कि जो उस वक्त सैटन की आइडियोलॉजी थी कि नहीं मुझे भगवान से रिबेल रिबेलियस, मुझे भगवान से रहना है, यानी कि गॉड से रहना है तो बस रहना है। अगर उस वक्त यानी कि जब गॉड आए थे सैटन के पास, और अगर उस वक्त जो सैटन है वो अपने आप से कंप्रोमाइज़ कर लेता, तो जो उसकी आइडियोलॉजी है, जो उसकी डिज़ायर है, जो उसकी विशेष है, वो मर जाती, ठीक है। एग्जाम्पल एक लेते हैं और डे टू डे लाइफ से, जैसे कि मान लीजिए कि आप एक ऐसे लड़की को प्यार करते हो जो आपकी कास्ट की नहीं है, आपकी रिलीजन की भी नहीं है, ठीक है, लेकिन आप उससे प्यार करते हो, बहुत ज़्यादा करते हो। तो जब बात शादी तक पहुंची और जब आप गए पापा के पास तो वो नहीं माने, तो उस वक्त दो, दो सिचुएशन क्रिएट होगा। एक तो आप अपने जो आपकी जो प्यार है, जो आपकी विश है, अफेक्शन है, जो लव है, आप उस पर कायम रहो कि नहीं मैं करूँगा तो इसी से शादी करूँगा। और दूसरा क्या है कि आप इन सब चीज़ों से कंप्रोमाइज़ कर लो कि ठीक है, चलो ठीक है, प्यार है, छोड़ो उसको, कास्ट जो है वो अपना नहीं है, रिलीजन जो है अपना नहीं है, तो छोड़ दो, रहने दो, दूसरे से शादी कर लिया जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो आपका आइडियोलॉजी है आप उससे कंप्रोमाइज़ करने लगे, क्योंकि आप मानते तो नहीं हो धर्म में, आप मानते नहीं हो कास्टिज्म में, लेकिन फिर भी आप उससे कंप्रोमाइज़ कर रहे हो। और यही जो बात थी वो william empson बोले कि ये जो फैक्ट है जैस जिसमें हम लोग जो अपनी विश है, जो अपनी आइडियोलॉजी है, उससे हम हम लोग कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं किसी एक बड़ी सक्सेस के लिए। सक्सेस नहीं बोल सकते हो बेसिकली, अगर कुछ लोभ के लिए, ग्रीड के लिए, तो वो गलत है। और जी वो चीज़ सैटन ने नहीं किया। वो बोला कि हम एक बार रिबेलियस बन चुके हैं तो हम हमेशा रहेंगे, हम हमेशा रिबेलियस बन के रहेंगे, चाहे हम जितनी बार भी हार जाएं। तो यही बात william empson इस वर्क में बताते हैं, ठीक है। उन्होंने आगे ये भी बताया है कि अगर जो एक पर्सन है और वो रिलीजन को फॉलो करता है तो वो हमेशा दुविधा में फंसेगा, हमेशा वो दुविधा में फंसेगा। जैसे कि मान लीजिए कि जो साइंस है वो भगवान को नहीं मानता और जो भगवान और जो हमारा धर्म है, जो हमारा रिलीजन है, वो भगवान को मानता है। तो कुछ कुछ ऐसी बातें होती हैं जहाँ पर अगर आपको वो चीज़ करना है तो आपको जो सोसाइटी का बैरियर है उसको आपको तोड़ के निकलना पड़ेगा। तो यानी कि आप रिलीजन को तोड़ के निकल रहे हो। तो अगर आप रिलीजन को फॉलो करने लगोगे तो आप उन चीज़ों को नहीं जानोगे, ठीक है, उन चीज़ों को आप जान ही नहीं पाओगे। जैसे कि हम लोग को ये पता है कि जो सूर्य है, जो सन है, वो हम लोग के देवता हैं, ठीक है। अगर आप रिलीजियस हो तो आप ये बात जानते हो। लेकिन आप रिलीजन को मान लीजिए कि सन के बारे में कुछ जानना है आपको, जैसे कि उसमें कौन सी गैस हैं जो आपस में टकराती हैं जिससे इतना ज़्यादा आग पैदा होता है, तो जब तक आप रिलीजन से हटोगे नहीं तब तक आप उस चीज़ पे सर्च करोगे नहीं। तो william empson जो हैं वो ये भी बताते हैं कि अगर आप कुछ बड़ा करना चाहते हो तो आपको रिलीजन को फॉलो नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों यही चीज़ है, यही समरी है इसकी, और I hope कि आपको समरी अच्छी लगी हो। तो दोस्तों अगर आप UGC NET का प्रिपरेशन करते हो तो मैंने पांच, अ, मॉक क्वेश्चन बनाए हैं जो कि नेट में शायद कभी आ सकते हैं। तो दोस्तों जो पहला क्वेश्चन है वो ये है कि the essay linguistic as a model of poetic is written by, यानी कि linguistic as a model of poetics किसके द्वारा लिखा गया था, जिसका आंसर है जोनाथन कूलर, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि discourse on colonialism is a work written by, तो डिस्कोर्स ऑन कॉलोनियलिज्म जो ये वर्क है वो किसके द्वारा लिखी गई है, तो दोस्तों इसका आंसर है एम सीजैर। अगला क्वेश्चन है who has written a vindication of rights of women, तो vindication, a vindication of rights of women जो वर्क है वो किसके द्वारा लिखा गया है, जिसका आंसर है मैरी वुलस्टोनक्राफ्ट। तो दोस्तों ये जो वर्क है वो फेमिनिज्म की बहुत बड़ी वर्क है और मैरी, मैरी वुलस्टोनक्राफ्ट को हम लोग फर्स्ट फेमिनिस्ट भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है a vindication of right of women was published in, यानी कि a vindication of rights of women जो है वो कब पब्लिश किया गया था, और इसका आंसर है कि सत-, सत्रह सौ बानवे में। अगला question, how many chapters have in the work a vindication of the right of women, तो a vindication of the rights of women जो है, ये जो वर्क है जिसको लिखा है मैरी वुलस्टोनक्राफ्ट ने, इसमें कितने चैप्टर्स हैं, तो इसका आंसर है तेरह, यानी कि थर्टीन। तो दोस्तों आज जो हमारा वीडियो है वो यहीं पे समाप्त होता है, और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।